हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे हड़प्पा सभ्यता के नालों के बारे में, यानी हड़प्पा सभ्यता की जल निकासी प्रणाली कैसी थी और उसके क्या महत्व थे और वो क्यों इतनी खास थी। तो चलिए अपने वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। देखो, जब बात आती है हड़प्पा सभ्यता के जल निकासी प्रणाली की, तो वहाँ की जो जल निकासी प्रणाली थी वो नगर योजना का एक महत्वपूर्ण अंग मानी जाती है। उस समय की जो जल निकासी प्रणाली थी वो इतनी उच्च कोटि की थी कि इतिहासकार चकित रह गए थे। इतिहासकारों का कहना था कि जो नगर योजना था और वहाँ की जो जल निकासी प्रणाली थी वो एक उच्च कोटि की व्यवस्था थी। नालियों को ग्रिड पद्धति में बनाया गया था, जो एक दूसरे को क्या करती थी, समकोण पर काटती थी। इसके अलावा इतिहासकार बताते हैं कि नाले को पक्की ईंटों से बनाया जाता था, जिसके ऊपर जिप्सम के गारे का प्रयोग किया जाता था। जिप्सम का गारा का मतलब जिप्सम का घोल, जिससे क्या होता था, जो वहाँ के नाले थे वो काफ़ी मजबूत हो चुके थे जिप्सम के घोल का प्रयोग करने से, जिससे वहाँ की नालियाँ में क्या होता था, मजबूती आ जाते थे। इसके अलावा इतिहासकार ये भी बताते हैं कि जो वहाँ की नालियाँ होती थी उनको ढक कर रखा जाता था तथा सप्ताह में क्या किया जाता था, एक बार उसको हटाकर साफ़ कर दिया जाता था, जिससे नाली के जाम होने की व्यवस्था नहीं थी। नाला बहुत कम ही जाम होता था, नाला हमेशा क्या रहता था, साफ़ ही रहता था। इसके अलावा जैसे मैंने बताया, नाले को ढक के रखा जाता था, नाले को एक सप्ताह में एक बार हटा के साफ़ कर लिया जाता था। और जो नाले का पानी होता था वो होज में चला जाता था। होज का मतलब आज के जैसे गटर होता है ना वैसा, तो ऐसी व्यवस्था उन्होंने बना रखी थी कि नालों का पानी डायरेक्ट होज में चला जाता था, जिससे वहाँ पे नालों से जाम होने से संबंधित समस्या नहीं उत्पन्न होती थी। इसके अलावा मैंने बताया जैसे कि नाले की समय समय पर क्या करी जाती थी, सफाई कर दी जाती थी, जिससे अगर गलती से नाले में कुछ चला भी जाता था तो उसको सफाई करके साफ़ कर दिया जाता था। इतिहासकार मेके कहते हैं कि ये उस समय की एक उच्च कोटि की आधुनिक व्यवस्था थी। नालों को देखकर इतिहासकार मैके का कहना है कि यह सुसज्जित सुव्यवस्थित व्यवस्था थी, जैसा आज तक कहीं देखने को नहीं मिला। दोस्तों, इसी के साथ आज का हमारा वीडियो समाप्त होता है। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।